आर्टी जी आप माइक आफ कर लीजिए आज समय है आगे बहने का 9.29 हो चुके हैं एक मिनट बचा है एक मिनट के बाद हम शार पतनी प्लासे से स्टार्ट कर देंगे देखेंगे कुछ बहत्रीन बहत्रीन क्वेश्चन्स statics and dynamics इस्थिति विज्यान और गति विज्यान के कि चली 9.30 हो चुके हैं क्लास स्टार्ट करते हैं हम ग्रुप में आप लोग एक बार मेंसेज कर देते हैं मैं भी मैसेज कर देता हूं क्लास स्टार्ट और class को देर में लगाती हुए स्ट्राट करते हैं उब चलिए तो कल मैंने आपको question 1 और question 2 कराई थे और जिसमें मैंने लामीस स्ट्रम का concept डिसकंस किया था और उसके बद question number 2 question number 1 में लामीस स्ट्रम का concept डिसकंस किया था और question number 2 में resultant forces, जो है परिनामी बल के अधार पर जो क्वेशन किया थो आ हु very आज चल रहे हैं क्वेशन नबर थी की तरफ पर जू अब के सामने कष्ष्षा धिख रहा है स्क्रीन सबीकर। सब्सक्राइख says चली, तो देखे, question number 3, जो है, क्या कह रहा है, एक कण उर्ध्वारदर देशा में, उर्ध्वारदर तह, उपर की ओर फिका जाता है, यदि T1 वर T2 समय के पस्चात वह, उचाई H पर हो, तो H का मान क्या होगा, ये question जो है, काफी बच्चों ने छोड़ा था, क्योंकि physics वाला भी नहीं बनता है, केवल ये पता हो, कि गुरुत्वी तुरण की इकाई क्या होती है, वो बच्चा भी ये question करके आ सकता था, तो इस सवाल को कैसे करना था, आईए इस सवाल को मैं बताता हूँ आपको, देखे, क्या कह रहा है, कि एक कन उर्ध्वारदर देशा में, उपर क्यों फेका जाता है, यदि T1 और T2 समय के फश्चाथ, वह उचाई H पर हो, ये जो सवाल है, ये प्रच्छे प्रच्छे प्रगती का है, प्रच्छे प्रच्छे प्रगती मेंस प्रोजेक्टाइल मोशन का question है, और प्रोजेक्टाइल मोशन का ये question कैसे करूंगा, मैं अब ध्यान में दखिए, ये एच का मान पूछ रहे हैं, तो H क्या है, उचाई है, एच क्या होती है, उचाई होती है, तो उचाई का मान ये पूछ रहे है, अब पहला option है, H इक्वाल टू, पहला option जो हमाने सामने दिया है, H एक्वाल टू, 1 बाइटू, G, T1 इन्टू, T तो मित्रू, G का मान कितना होता है, सब लोग जानते है, G की 1 काई होती है, मीटर पर सेकेंड स्क्वार, और T1 की 1 काई होती है सेकेंड, और T2 की 1 काई भी होती है सेकेंड, तो सेकेंड से सेकेंड कैंसल हो जाएगा, सेकेंड सेकेंड से सेकेंड स्केंड स्केंड कैंसल हो ग चारो option चेक करने के बाद हमें पता चल जाएगा कि सही जवाब क्या है आईए दिखते हैं तो चारो option को दीछ चेक करने की बाद की जाए तो second option में देखें अगर g अंडरूप t1 अंडरूप t2 तो meter per second square ओके तो नीचे second square आएगा और नीचे उपर second into second जो है एक second आएगा तो ये cancel होगा नहीं इधर देखें 2g t1 plus t2 मतलब 2g 2 की कोई काई होती नहीं g की meter per second square और second plus second equal to second हो जाएगा मतलब meter second बनेगी unit मतलब एक ही option दिख़़ा है बिना कुछ pen चलाए कि बल दिमाग चला करके ये option number ace का सही answer होगा बूलिए मेरी बात समझ में आई आपको की नहीं आई यस इकाई समझ में आई बताईए माई कौन करके आप लोग reply तो कीजिए one-sided पढ़ाई में मज़ा नहीं आएगा आप लोग भी बताईए आगया सर समझ में आगया सर हम यस तो तो मैंने इसमें यह बताया है कि सर 21 से आप टेस्ट कर सकते हैं तो जो पहला option है वह वान अपवान टू जी वान जी टीवन टीटू में अधि अब जी की काई रखेंगे तो मीटर पर सेकेंड स्कॉर और सेकेंड स्कॉर से सेकेंड स्कॉर कैंसल हो जाएगा तो मीटर बचेगा और इसमें एच का मान पूछा गया है एच क्या हाइट है तो इस तरीके से यह सवाल हमारा हो जाएगा अब रही बात इसको सिस्टेमाटिक करनी के लिए समें काफी वक्त लगेगा यह हमारे प्रोजेक्टाइल मोशन क प्रोजेक्टाइल मोशन में कुछ चीजिए आप बिल्कुल नोट कर लीजे देखिए इसमें क्या होता है प्रचेप वह गती होती है जिसमें जो כुरुत्व के अधीन गती हुआ करती है और जो वन डैमिशन मोशन मतलब एक विमी गती नहों हो दो विमी गती हो जिसमें दो दिशाओं में वेक के component तूटे, वेक के घटक तूटे, उसको हम बोलते हैं परच्छेप गती, तो होता क्या है, इसमें यू वेक से एक कण को आप उपर की तरफ फेकते हैं, जिस कण को आप उपर की तरफ फेकते हैं, वो कहलाता है परच्छेप, अब जब यू एक से आप इसको फेकेंगे, तो इसके दो घटक पूटेंगे, एक घटक इसका कहलाएगा, एक दिशा का घटक, यू एक एक दिशा का घटक कहलाएगा, यू वाई एक कोल्स टू यू साइन थीटा, तो एक घट हो गया गया, दूसरा हो गया, यू साइन थीटा, अब आप इस चीश को समझ ये कि x से दिशा में किसी भी प्रकार का तुरण काम नहीं करेगा तो x दिशा में तुरण कितना होगा? 0 मतलब x दिशा में किसी भी प्रकार का तुरण काम नहीं करेगा तो x दिशा में ये गती हर समय constant रहेगी, नियत रहेगी तो हर point पर x का वेग ux ही रहेगा बदलेगा नहीं u cos theta ही रहेगा परन्तु y दिसा में तो रहा है a y a y क्या कर रहा है काम y दिसा में क्योंकि अर्थ काम कर रही है तो अर्थ की वज़े से गुरुत्वी तो रहा है कितना काम करेगा g जो की नीचे की ओर है इसलिए मैंने लिखा है minus g तो initial velocity तो ये है बट final velocity जो है वो ये नहीं रहेगी मतलब कानग जिस समय आपने fire किया इसको जिस समय आपने गोला दागा है उस समय इसकी velocity u sin theta है मगर थोड़े समय के बाद इसकी velocity बरद जाएगी तो हम y दिशा में गती के नियम लगाएंगे तो y दिशा में त्वरित गती के नियम लगेंगे तो y दिशा में copy में note करते हैं आप लो y दिशा में त्वरित गती I mean to say in y direction we will apply the law of accelerated motion y दिशा में त्वरित गती के नियम लगेंगे अब है तुरित गती के नियम क्या होते हैं पहला नियम V equal to U plus 80 दूसरा नियम S equal to UT plus half 80 square और तीसरा नियम V square equal to U square plus 2 AS ये नियम लगते हैं इनको मैं एक-एक लगा के आपको बताय देता हूं और इन नियम को लगाने से बहुत कुछ बाते हैं आपके सामने आएंगी उनको हम उपयोग भी करेंगे आपके साथ तो चलिए पहला नियम देखते हैं तो V equal to U plus 80 है तो मान लीजे इस point पर आपको वेग निकालना है ये point है T समय पर आपको वेग निकालना है Y direction का तो Y देशा का वेग बराबर U Y प्लस A Y इंटो T तो V Y Y देशा का वेग एककोल इटो U Y कितना हो जाएगा initial velocity प्रादमबिक वेग Y देशा का U sin theta प्लस A Y Y देशा में तोरण कितना लग रहा है minus G minus G इंटो T तो ये नोट कर लिजे ये Y देशा का किसी भी समय किसी भी पल पर वेग है तो मैं आपसे सभी बच्चों से सभी student से एक मैं बात कहूंगा कि आप कभी भी प्रच्छेप गती पढ़ रहे हैं प्रच्छेप गती के सवालों को लगा रहे हैं तो इसमें X देशा का motion अलग फील करें और Y देशा का motion अलग फील करें मतलब इसमें दो गतियां होती है एक X देशा की और एक Y देशा की अगर आप अलग अलग गती रगाएंगे तो ही प्रच्छेप गती सॉल होगी अदरवाइस नहीं होगी चलिए तो ये हो गया अब मान लेते हैं दूसरा equation लगाते हैं किसी भी moment पर इसकी height H है मैं अधिक्तम उचाई की बात नहीं कर रहा हूँ मैं किसी भी position पर उचाई की बात कर रहा हूँ तो उचाई को आप H ले लिए हैं वैसे बहतर होगा कि हम Y ले ले क्योंकि mathematics में हम coordinate लेते हैं X,Y तो चलिए देख लेगे वो बात की बात है पहली equation लिख लेते हैं तो S equal to UT plus half AT square तो Y direction का विस्थापन SY बराबर UY into T plus half AY और समय ना X के लिए होता है ना Y के लिए होता है समय तो समय होता है तो T square तो S Y Y देशा का विस्थापन फिलहाल मैंने H लिया है तो H equal to UY means U sin theta into T plus half AY की जगे कितना minus G into T का square तो ये note कर लिए ये किसका formula है ये किसी भी समय पर चली गई दूरी इसको बहतर होगा आप H ना बोले क्योंकि H आपको feeling देगा अधिकतम उचाई की तो आप इसे H ना बोले बहतर होगा इसे आप S Y बोले भली मैंने आपे H लिग दिया है मगर आप इसे S Y लिखे S Y मतलब Y दिसा में विस्थापन है Y दिसा का विस्थापन S Y है चलिए तो बताइए मित्रों आपको ये समझ में आया है एक बार Yes बोलिए यदि नहीं समझ में आया है तो जो लाइन समझ में नहीं आई है उसके प्लीज बताइए पॉइंट आउट कीजिए तो मैं उसके एक्स्पेइन कर दो क्लियर है सभी को जी कर जी ठीक है अब देखे دूसरा सवाल करते हैं येस एक मेंसेज आया है देखते हैं जी तो तो नेक्स देखते हैं अब इस सवाल को हम कैसे करें गे अब ये सवाल Physics और Mathematics दोनों का ही Combo Pack है जिसमें एप्रोच फिजिक्स की लगी है, कैलकुलेशन मेथोटिक्स की लगी है, देखे, क्या कह रहा है यह सवाल, इस सवाल को कहला है, कि एक कन उर्ध्वार्धर देशा में उर्ध्वार्धता ऊपर की उर्ध्वेका जाता है, ठीक ना, उर्ध्वार्धर देशा में उपर की यह अपने पास ग्राउंड हे मित्रों यह ग्राउंड है यह मेरे पास ग्राउंड है अब किया रहा है यहां से आपने एक कण को ऊपर की ओर फेका है तो उपर की और फेकने के लिए जाहिर है कि कोई ना कोई वेलॉस्की होगी तो यह उपर जाएगा और एक पॉइंट पर इसकी हाइट मैक्समम होगी और फिर यह नीचे की और गिरेगा यस देख लिए इसकी मैक्समम हाइट से हमें मतलब नहीं है मैं मान लेता हूँ इसकी मैक्समम हाइट कैपिटल एच है मगर जो हमारा सवाल दिया है वो कैपिटल एच पर नहीं है हमारा सवाल कह रहा है कि दो समय है तीवन और टीटू और टीटू पर इसकी उचाई एच है त तो आप इस परिस्थिती पर विचाल कीज़ें तो यहां पर जाने का समय यहां तक उपर जाने का समय कितना होगा T1 और लौट करके वापस आने के बाद कुछ समय और एड हो जाएगा तो एक समय और मिल रहा है यह वाला टाइम यहां से चल करके यह पूला यह वाला टाइम कितना है T2 और इन दोनों समयों पर हाइट कितनी है H है तो इन दोनों ही टाइम इंटरवल पर हाइट हमाँ पास H दी गई है अब कह रहा है कि यदि यह हाइट H है तो आप H का मान बताइए अब ही मैंने शॉर्ट ट्रिक से बता दिया है बट आप जानना चाहते है कि इसका पूरा का पूरा solution कैसा आता है तो यह मैंने solution मना रखा है हलाकि यह मैंने प्रच्छेप गती के लिए solution मैंने बनाया है ठीक हैँ? तो प्रच्छे पगती में भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि body आप उपर फेक रहे हैं चली, तो प्रच्छे पगती में मैंने अभी अभी आपको बताया s equal to ut plus half a t square चली, तो भी अभी प्रच्छे पगती के समीखन को लगाएं तो अभी अभी मैंने बताया h equal to ut u sin theta into t plus half a t square, तो a apply होता है minus g तो बन जाएगा minus 1 by 2 g t square अब फिल कीजे इस बात को कि ये जो प्रच्छे पगती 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 है दो समय है, एक यहाँ पर एक समय है t1 और एक समय है t2 t1 और t2 समय पर ये समान उचाई पर है प्रच्छे समान उचाई पर है, मतलब h उचाई के लिए tk 2 मान है t1 और t2 h उचाई के लिए tk 2 मान है t1 और t2 तो क्या करिए, वर्ग समी करण बनाईए इसको तो 1 upon 2 g t square, left में ले जाएए तो 1 upon 2 g t square minus u sin theta into t plus h बराबर 0 ये बन गया वर्ग समी करण tk परदों में ये tk परदों में वर्ग समी करण बन जाएगा और अगर हमारे t1 और t2 उचाई h दे रहे हैं इसका मतलब t1 और t2 क्या होंगे, मूल और हमसे question में पूछा गया है मूलों का गुडन फल देखे यहाँ पे हमारे पास h पूछा गया है और यहाँ पे गुडन फल इनवाल्व है तो हम क्या करते हैं यदि इसके मूल t1 और t2 है अगर ये quadratic equation है और इसके मूल अगर t1 और t2 है तो मूलों का गुडन फल निकाल लेते हैं तो मूलों का गुडन फल इक्वल टू c अपॉण a c की जगह यहाँ पे h है और a की जगह कितना है 1 अपॉण 2g तो t1 इन्टू t2 इक्वल टू 2h अपॉण g और h की value कितनी है जाएगी h की value यहाँ से निकाल लेजे g t1 t2 upon 2 तो यह mathematical approach यहाँ पे लग रही है इसको note करें प्लीज सवाल कीजी बूलिए clear वह यह method की नहीं हुआ बताइए नहीं हुआ क्या clear hello बताइए please yes यह method क्लियर दोवेश कुमार जी आपका माइक ओन है बताइए इसमें कोई problem है चाहिए मैथड में नहीं तरो प्रॉब्लम नहींगी आस लागे इंटी करेंगे तो टीवन और टीटू समय इसके दो मूल बन जाएंगे और फिल यह इस तरीके से कुछ फॉर्मूले इसके हैं प्रोजेक्टाइल के वह हमको नोट करने पड़ेंगे वह लिखते हैं सबसे पहले लिखे सबसे पहले इसका एक फॉर्मूला है केपिटल आर केपिटल आर मींज 36 परास 36 परास का मतलब होता है कि प्रोजेक्टाइल अधिक्तम कितनी दूरी तैग कर चुका है तो आर का फॉर्मूला लिखे यू स्क्वार साइन तू ठीटा बाई जी नोट करिए आर कोल टू यू स्क्वार साइन तू ठीटा बाई जी यह सारे फॉर्मूला डिराइब किये जाते हैं मगर यहां पर ज़रूरत नहीं है हमें डिराइब करने की तो आर कोल टू यू स्क्वार साइन तू ठीटा बाई जी यह स्क्वार नहीं है साइन तू ठीटा है तो r equal to 2 को बाहर लेज़े और 2 को बाहर लेकर के u sin theta एक पड़ बना लेजे u cos theta दूसरा पड़ बना लेजे और g नीचे रख दीजे तो एक formula मेरे पस बन रहा है r का 2 ये क्या है u y है ये क्या है u x है upon g तो एक formula ये भी बन गया मेरे पस r equals to 2 u x u y upon g ऐसे questions आ सकते हैं संभव है कि r का directly formula भी आपसे उच लिए जाए तो ये r का formula नोट कर लेजे तो ये r का formula मेरे पस हो गया ठीक अब लेखे अधिकतम उचाई अधिकतम उचाई h तो अधिकतम उचाई किस समय होगी अधिकतम उचाई जिस समय होगी जिस समय वेग का y component अधिकतम उचाई पर केतना हो जागा 0 तो ये अगर वेग का y component 0 नहीं होता तो हमारा प्रच्छे और उपर जाता मगर अधिक्तम उचाई पर y component जीरू हो जाएगा तो आप अधिक्तम उचाई का formula याद करने बस u square sin square theta upon 2g कि नोट कर ले u square sin square theta upon 2g यह अधिक्तम उचाई का component है ठीक है चली बहुत important formula है दोनों जिनसे बहुत सारे question मते हैं एक और formula लेकिए उडान काल जिसे उड्यान काल भी आप सर मोबाइल साउंड बाफ कर लिजे देवे सर साउंड आफ कर लो प्लीज आप जहां पर आपको doubt पूछना है एक एक करके बिल्कुल पूछेगा कोई दिक्कत नहीं है जितना sum हो पाएगा मैं बताऊंगा तो देखे यह उड्यान काल उड्यान काल मतलब उडान काल मतलब प्रच्छेप को शुरुवात से लेगे अंत तक पहुचने में लगा हुए समय उडान काल तो इस तरीके से इसको समझे कि जिस प्रच्छेप आपने फेका है वो प्रच्छेप दो पाल्ट में अपनी यात्रा दे करता है पहले नीचे से उपर उठता है T1 और उपर से फिर नीचे जाता है समय T2 तो उपर से नीचे जाने का समय और नीचे से उपर आने का समय बराबर होता है और वो समय होता है u sin theta by g तो total time t is equal to t1 plus t2 that is equal to u sin theta by g दो बार तो जब दो बार add करोगे तो यह ले दे के तो 2 u sin theta by g ही आएगा तो लिख लें उडान काल t equal to 2 u sin theta by g 2 u sin theta by g नोट करें बार तो लें काल Tut to 2 u sin theta by g ठीक है चली तो अगले प्रेशन की तरव बढ़ते हैं यह लिख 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 लिए आप लोगो ने की रुकों में लिख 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 लिखा हॉ 축 नबार आप्रेर प्रेशन की तरव बढ़ते हैं अगला question बहुत सरल, बहुत easy question आने वाला है आपके लिए, ये question है, बहुत ही आसान, बच्चों वाला question है, यदि किसी प्रचेप की महत्तम उचाई और 36 परास बराबर है, तो प्रचेप कोण का मान रखाई है, चलिए दीजे, एक मिनट को question है, आप लोग को समय दिया, पताई ये क्या होगा मान रखाई है, यदि प्रचेप की 36 परास और महत्तम उचाई बराबर है, तो प्रचेप कोण का मान रखाई है, यदि किसी प्रचेप में महत्तम उचाई और 36 परास बराबर है, तो प्रचेप कोण का मान रखाई है, झाल बताईए क्या समस्या हो रही नहीं बता पा रहे हैं क्या आप लोग आप संद्री आप संद्री अपने बता दी अपने जवाब अब देखिए क्या रहा है कि यदी किसी प्रचेप में महत्तम उचाई 36 परास के बराबर है तो प्रचेप क्या होगा मतलब क्या क्या कहना है कि महत्तम उचाई प्रचेप 36 परास के बराबर है तो मैंने आपको 36 परास भी पढ़ाया आर भी पढ़ाया और मैंने आपको महत्तम मुचाई H भी पढ़ाई दोनों बराबर कह रहा है ठीक है ना र की वेल्य मैंने आपको पढ़ाई यू स्क्वेर साइन तू ठीटा अपॉन जी पढ़ाई और महत्तम उचाई मैंने आपको क्या पढ़ाई यू स्क्वेर साइन स्क्वेर ठीटा अपॉन तू जी दोनों ठीक है, तो इसको मैं लेख सकता हूं, sin theta into sin theta divided by 2, एक sin theta से 1 sin theta eliminate हो जाएगा, cancel हो गया यहाँ पर, और अब यहाँ पर बंग गया हमाँ पास देखे, sin upon cos, यानि कि 10 theta, और 2, 2 तो जा कितना हो गया, 4, so theta equals to 10 inverse 4, तो correct answer इसका जो है आपको पता चल चुका है, this is the right answer, तो यदि यहाँ पर दोनों बराबर हैं, तो correct answer जो परछेप कौन होगा, 10 inverse 4, और मैं आपको बता दूँ कि 10 inverse 4 जो होता है, लगबक 76 degree के आसपास आता है, यह 76 degree के आसपास इसकी value आया करती है, अब मैं आपको एक formula लिखा देता हूँ, एक formula लिखा देता हूँ, लिखे, r तथा h में सम्मंद, अगर r और h का कोई भी सवाल आता है, तो वो इस सम्मंद से हल हो जाता है, सम्मंद है, r 10 theta equals to 4 h, yes, r 10 theta equals to 4 h, यहाँ इस trick से, इस result से आपके सभी सवाल हो जाता है, जिसे इसी प्रश्ण की बात की जाता है, तो इसमें कैसे लगे गए, इस प्रश्ण में कहा गया था, कि r और h बराबर है, तो r और h बराबर है, तो दोनों को x ले लो, x 10 theta equal to 4 x, x से x cancel, और 10 theta equals to 4, so theta equals to 10 inverse 4, बुलें, clear है सभी को, कोई problem तो नहीं है, प्रीज बताएए, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, तो इसका अंसर यह है, इसका complete solution दिलिया है, अगला question, directly formula पूछ लिया गया है, भाई साब, तो अगर कोई particle जो है, वो फेका गया है, पूण alpha पर 6 पिच से, तो उसके दवारा प्राप्त की गई, अधिक्तम उचाई क्या होगी, तो यह सका formula मैप को बता चुका हूँ, क्या होता, बता ही, चारों को देख करके बता ही, कौन सा होगा, यू स्क्वार साइन 2 alpha पॉन G, यू स्क्वार साइन 2 alpha पॉन G नहीं होगा, यू स्क्वार साइन 2 alpha पॉन G, एना, आपसन C होगा, आपसन C, विल्कुल सही, तो direct formula तो बहुत ज़्यादा आते हैं, यू पिट पीट पीजीटी में direct formula भी, आप पीजीटी में नहीं आते हैं, टीजीटी में आते हैं, आते हैं, ओके, ये formula 5 हो गया, अब चलिए question number 6 को करते हैं, question number 6 है, ओके, मैं नहीं बताऊंगा इस question को, बहुत ही, एकदम easy question है, और maths वाले तो इस question को उड़ा देंगे, एक line proportion, बताई देखके बंदा है, चलिए बताई क्या होगा सोची जड़ा, एक minute लीजे, पैन भी चलाने की जरूरत नहीं है इस सवाल में, option number 4, yes, sir, सूरज सर आपने जवाब दिया क्या है, राजमनी सर में, नीतेश शर में, ओके, तो option number 4 आपका answer है, और बाकी लोग बताएं, चलिए, option number 4 देखते हैं, की सही है की गलत है, देखिए, 100 meter, हाँ, चलिए, देखिए, यहाँ पर क्या करें, maximum height की बात की गई है, और आपको मैंने अभी बताया था कि maximum height का formula होता है, h equal to u square sin square theta upon g, यहाँ पर g में कोई परवर्ता नहीं है, क्योंकि experiment आप प्रत्वी में ही कर रहे हैं, theta में कोई परवर्ता नहीं है, क्योंकि आप इसे उर्धारधर यदि ऊपर की ओर फेकेंगे, या इसे प्रच्छे पे में भी फेकेंगे, अगर vertically upward बोल रहे हैं, तब तो य theta 90 degree हो गया, मतलब formula हो गया, एक भी में यह गती का, लीजे, प्रच्छे पे गती के लिए u square sin square theta upon g होता है, मगर एक भी में गती के लिए theta के जगे 90 रगदो, sin 91 हो जाएगा, formula क्या जाएगा, u square upon g, g constant है, मतलब h proportional to u का square, तो अगले case में, अगर आप इसको दोगुना करेंग h को, तो 2 u हो जाएगा, तो 2 u square, 2 का square क्या निकल के आएगा, 4, मतलब जो velocity height है, वो original की 4 गुना हो जाएगी, क्योंकि 2 का square 4 बाहर निकलना है, तो 4 गुने, original height कितने की 100, तो 100 का 4 गुना 400 हो गया, बोलिए समझ में आया कि पूरा करके बताऊँ, हो गया, सर, हो गया, ठीक ना, आप इसको चाहे हैं, तो वैसे भी लिख सकते हैं, अधिकता मुझ आई 100 है, और वो ratio वाला rule बना करके, सर, एक बार प्लीज एक्स्प्लेइन कर देजी दुबारा से, यस, मैं पूरा दुबारा से एक्स्प्लेइन कर देता हूँ, चली, इसको देखते हैं, ठीक है, mute कर लिजा प्लीज अपने आपको, वीखे, h equals to u square sin square theta upon g होता है formula, अब क्योंकि हम बात कर रहे हैं हम प्रच्षप्र की बात नहीं कर रहे हैं, अगर प्षप्र होता तो यह formula लगाई क्योंकि कुछ शुना कुछ theta आपको गिया होता है, मगर इस बार आप प्रच्षप नहीं कर रहा हूँ, आप सीधे बॉलको ऊ Earn finger heart, मतलब थीटा कितने डिगरी है 90 तो थीटा कभी असर पढ़ने वाला नहीं है तो साइन 90 कर दीजिए तो साइन 90 हो जाएगा वन क्योंकि आप बॉल को उर्ध्वारदर फेक रहें तो यह को 90 डिगरी हो गया तो यह फॉर्मुला क्या बन गिया है यू स्क्वेर अपॉन जी यू स्क्वेर अपॉन जी ठीक ना अब देखिए यहां पर इसमें क्या दिया गया है एच वन बराबर सौ मीटर एच वन बराबर सौ मीटर ठीक ना तो अब हम यदि देखें दो और हमें निकालना है एच 2 हमें निकालना है कि एच 2 क्या है और फर्क क्या कियन दोगों ने फर्क ये किया है कि प्रारमभी के वेख जो है जो अंतिम वेख है वो उसका दो गुना कर दिया है मतलब पहली बार अगर इन्होंने u से फेका है तो दूसरी बार किस से फेका है 2u से तो formula main क्या है formula है u square upon 2g इस formula को देखकर कि आप क्या कह सकते है जब यह constant है तो यह constant होने से आपके पास क्या rule बन गया h proportional to u square जिससे आपके पास बन के आया formula h1 upon h2 equal to u1 square upon u2 square h1 आपके पास कितना है 100 h2 आपके पास कितना मिलेगा आपको h जो निकालना है u आपके पास u ले लीजिए तो u का square और दूसरा u2 क्या है 2u क्योंकि double कर दी बेग तो 2u square मेरे solution कराने के पहले आप लोग question अच्छे से पढ़ लीजेगा नहीं तो मैं तो कराना शुरू कर दिया अगर आपने सवाल ही नहीं पढ़ा होगा तो आपको problem होगी h2 तो 100 बटे h2 equals to u square upon 2u square 4u square u square से u square होगे cancel 4 का multiply 100 के साथ तो नई वाली हाइड जो होगी वो कित्ती होगी 400 मिटर अब बताइए आरते जी clear है आपको yes clear है तो इस तरीके से बताइए सर कुछ कह रहे थे मैम पूछी है मैम पूछी है कि clear होगा न होगा हाँ हाँ मैंने पूछा ना मैम से पूछा मैंने इना मैम ने पूछा थे इना मैम ने अच्छा नाम शहर मैंने आती मैम बूला है no problem अब नाम इतने सारे ले पाना मुश्किल होता है तो जो मैं बोल दूँ वही नाम समझ लीजिए आप बस आपको पता चल जाए चलिए मैतरो अगला question करते हैं ये वाला अब यहां पर जो projectile है ये horizontal projectile है अभी तक मैंने आपको जो projectile पढ़ाया है उसमें अपने जमीन से वस्तु को उपर की तरफ देखा था अब आप उपर से फेकेंगे तो ये जो परच्छेप कहलाता है पहला वाला इसको सेफ करके मैं आपको दे दूना भी चलिए तो दूसरे पर आप हम देख रहे हैं मैं आपको बता रहा हूँ 36 परच्छेप 36 परच्छेप 36 परच्छेप में क्या होता है आप किसी हाइट से बैठ करके बॉल को फेकेंगे यहां से कोई भी परच्छेप को फेकेंगे तो इसका जो 36 परच्छेप वेग है वो यू है अब देखिए क्योंकि एक्स देशा में किसी परकार का तुरण नहीं लग रहा है मतलब एक्स देशा में तुरण कितना है जीरो और तुरण क्या करता है वेग में परवर्तन करता है जो जो तुरण ही नहीं है तो किसी परकार का वेग में परवर्तन नहीं होगा तो यहां भी वेग कितना होगा यू यहां भी वेग कितना होगा यू मतलब छैतेज वेग हमेशा एक समान बना रहेगा U मगर इस टार्टिंग पॉइंट में जब आपने इसको इधर थो किया इधर मारा है तो आपका Y दिसा में वेग कितना था? 0 था क्योंकि Y दिसा में आपने इसे 0 वेग दिया है मगर जैसे जैसे ये कण आँगे बढ़ेगा तो Y दिसा में वेग कारे करना सुरू हो जाएगा जैसे जैसे ये कण आँगे बढ़ेगा माल लिजिए T पॉइंट पर समय T पर ये कण यहां आगया इस बिंदू पर समय है T तो इसका वेग यहां पर कुछ न कुछ हाएगा कैसे निकालेंगे हम वेग समय करना होता है V बराबर U प्लस A T तो वेग निकालना हमें VY एक्वाई एक्वाई प्लस A Y इंटू T तो आप समाजी ये प्रोजेक्टाइल क्या कहता है जो वो मोशन होगा सारे कंपोलेंट उसी के दिसा के हो जाएंगे तो VY एक्वाई एक्वाई प्लस A Y इंटू T तो VY वेग बराबर U Y कितना है 0 प्लस G एक्वाई इंटू T तो VY बराबर कितना आ गया G T आ गया अब कुछ लोगों के मन में सवाल उठरा होगा कि सर पिछले बार गती नीचे की तरफ जा रही थी तो आपने G को माईनस लिया था इस बार प्लस क्यों लिया है क्योंकि इस बार मेरा वेग भी नीचे की तरफ है और मैंने नीचे के वेग को प्लस लिया है तो मेरे को जो नीचे की तरफ गुरुत्वी तरण है एक ही दिशा में लेंगे, मतलब उपर वाले सब प्लस ले रहे हो, तो नीचे वाले सारे माइनस, और अगर उपर वाले सारे माइनस ले रहे हो, तो नीचे वाले सारे प्लस, मतलब एक कोई चिन्न ले करके चलना है अपको, आपका अंसर गुदत नहीं हैगा, बिल्कुल सही ह तो चलिए जी, क्या समझ में आया है कि हमारे पास यहाँ पर, हमारे पास इस point पर, जो सभी point पर, जो 66 वेग है, वो समान बना रहेगा, और जो उर्धार्धर वेग है, वो बदलेगा, तो यदि मैं इस point पर कुल वेग निकालूं तो मैं कैसा लिखूंगा इसका एक है छेतिज वेग और एक है इसका ओध्वारदर वेग तो मैं लिखूंगा कुल वेग भी बराबर भी सदेश बराबर U I cap U I cap है इधर की ओर लगेगा उपर की तरफ लगेगा U I cap plus V Y J cap और J cap नीचे की तरफ अब आप कौाडिनेट में आ चुके हैं तो आप माइनस लगा सकते हैं कि वेग का घटक जो है नीचे की ओर है है ना तो अब आप कौाडिनेट में आ चुके हैं तो माइनस J cap direction है तो वो लगा सकते हैं तो यहाँ पे यदि कुल वेग की बात की जाए तो U I cap माइनस V J cap आप यहाँ पे लगा सकते हैं ठीक है तो इसको आप देखें कुल वेग यदि इस बिंदू पर देखा जाए तो वेग के दो घटक निकल रहे है एक निकल रहा है U और एक निकल रहा है VY तो VY कितना निकल रहा है GT दोनो 90 अंश पे हैं तो जो परिगाम इसका आएगा आप सबको पता है सदिस का परिणामी कैसे निकला जाता है अंडरूर A square प्लस B square वाले फॉर्मुले से तो इसका यदि परिणामी आप निकलना चाहे है तो इसका परिणामी आएगा V equals to अंडरूर U square प्लस GT का whole square तो इस तरीके साथ इसका परिणामी सदिस परिमान निकाल सकते हैं चलिए तो अब इस सवाल को पहले इस topic को नोट कीजे फिर आँगे पढ़ते हैं ठीक है इसको नोट कीजे फिर इस पर question करेंगे ये इसका क्या है ये इसका वेग है किसी भी बिंदू पर किसी भी समय पर परिणामी वेग 36 प्रोजेक्टायल में horizontal प्रोजेक्टायल में ये निकलेगा लिख लिए रोस्तों लिख लिया समय रिप्लाई करें लिख लिया ना येस ओके चलिए तो देखते हैं इस पर question करते हैं ये question लिखा है एक पत्थर को 100 मीटर उचे उस्तम से 9.8 मीटर पर सेकंड के वेग 36 प्रतिशिप्ट किया जाता है प्रतिशिप्ट किया जाता है प्रतिशिप्ट के एक सेकंड बाद उसका वेग क्या है लिख वह या ये height दे रखी है 100 मीटर बहुत बढ़िया 100 मीटर height से एक पत्थर को फेका गया इसकी जो 36 प्रतिशिप्ट की बाद मालोई यहां पहुँच गया तो कहरा प्रच्छेप्ट के एक सेकंड के बाद उसका वेग क्या होगा मतलब आपको इसकी कुल वेलॉस्टी निकालने है तो प्रच्छेप्ट के एक सेकंड के बाद कुछ इसका 36 वेग होगा और कुछ इसका उर्धवारधर वेग होगा आप सबको मैंने बताया, छैते ज्वेग में कोई परिवर्तन नहीं हाता है, छैते ज्वेग कितना होगा, 9.8, मगर उर्धवार्धर जो होता है, अभी-अभी मैंने बताया आपको, वी वाई एककोल टू यू वाई प्लस जी टी, क्योंकि बॉडी उपर से नीचे की तरफ ज पटी कितना है, एक सेकेंड़, तो ये भी कितना होगया, 9.8, मतलब दो कमपोनेंट काम कर रहे हैं, ये वाला भी 9.8 है और ये वाला भी 9.8 है, और आप सबको पता है, कि जब a लग रहा हो इधर, और a लग रहा हो इधर, तो दोनों का जो परिणामी होता है, वो क्या होता मतलब मैं लिख सकता हूँ 9.8 root 2 होगा इसका परिणामी सदिस चलिए देखते तो option में है क्या yes है answer आएगा 9.8 root 2 under root a square plus b square सब कर सकते हैं यह इसका solutions है यह देख लिजिए इसको बूले clear है बच्चों बूली जी clear है यह सर ठीक है तो इस तरीके से ही हमने solve पर लिए अगले सवाल की तरब पढ़ते हैं अगला सवाल कल मैंने लामी स्थियोरम आपको पढ़ाया था लामी स्थियोरम में मैंने आपको बताया कि लामी स्थियोरम होती है अगर तीन बिंदू एक ही बल पे हैं और वो संतुलित निकाय बना रहे हैं मतलब संतुलित निकाय का मतलब तीनों बल सामय वस्ता में हैं बल नहीं बल तो उधारण है कोई भी सदिस हो तो वो सामय वस्ता में बनाएगा तो लामी स्थियोरम वहां लगेगी यह F1 है यह F2 है यह अगर यह तीनों बिंदू एप समय वस्ता में तो एफ मन के सामने का कौन अगर अगर अभा है एफ्टरी के सामने का क्यों अगर गामा है तो खल हमने रूल पणाता लामे इस प्रूम का f1 upon sin alpha equal to f2 upon sin beta is equal to f3 upon sin alpha मगर यह लगती कब है यह लगती है जिस समय तीनों बल एक ही बिन्दू पर काम करते हैं तो पहली चीज बिन्दू एक हो एक ही बिन्दू हो और दूसरी चीज क्या है यह तीनों बल क्या हो यह साम्या वस्था में हो साम्या वस्था का मतलब समस्ते हैं आप लोग साम्या वस्था का मतलब बलों का परिडाम कितना हो जीरो मतलब कुल बल इन निकाये पर जो निकलेगा वो कितना होगा जीरो आईए तो सवाल करते हैं यस प्वेशन है यदि एक पिंड साम्य वस्ता में है तो उस पर तीन बल कारिदत है तो बताइए वो तीनों बल कैसे होंगे बहुत इजी प्वेशन डी आप्शन सर डी आप्शन आइधर यार पैरलेल और यार मीटिन यार दे तो एक तो केस मैंने आपको बता दिया अब पैरलेल वाला केस कैसे राइज कर दिया तो पैरलेल वाला बहुत ही सिंपल है कि मान लिजे एक रस्सी है एक रस्सी को दो पहलवान इधर से कीच रहे हैं ये पहलवान पांच न्यूटन का फोर्स लगा रहा है ये भी पांच न्यूटन का फोर्स लगा रहा है और दूसरा जो पहलवान है वो दस न्यूटन का फोर्स लगा रहा है तो फिजिक्स की भासा में ये तीनो बल पैरलेल होंगे तो करेक्ट आंसर इसका है D option बिल्कुल सही D L का करेक्ट आंसर तो यदि पिंड सामय वस्ता में है और उस पर तीन बल कर रहत है तो बल समानतर होंगे या वे एक बिंदू गामी होंगे चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं अगला सवाल देखते हैं अगला सवाल बेहत सरल सवाल अगर कोई दो कौन है 45 मैनस थीटा और 45 प्लस थीटा इन दोनों पर प्रच्छेप को समान वेग से प्रच्छेपित किया गया है तो इनकी छेतिच परासों का अनुपात क्या है मतलब हालात क्या है इसी मतलब रिफरेंस लाइन है 45 की और एक कौन 45 से थीटा इंगल कम पर फायर किया गया है प्रच्छेपित और एक 45 से थीटा इंगल ज्यादा पर फायर किया गया है तो बताईए दोनों के प्रच्छेपों का अनुपात कितना होगा जब ये जा करके लोटेंगे तो इनकी छेटिश परासों का अनुपात क्या होगा मतलब एक की छेटिश परास ले लोग और एक की लोग आर टू और दोनों का अनुपात निकाल लिया चलिए बेहत सरद सवाल करिए सौल इसको वन रेशियो वन होगा सर वन रेशियो वन होगा तो आपने यह रिजल्ट याद किया है कि सौल कर लिया स्वाल करेंगे और 45 प्लस थीटा सबको पता है यह फॉर्मूला होता है चेटिश परास का तो यू बदल नहीं रहा है जी बदल नहीं रहा है अब रही बात थीटा बदल रहा है तो थीटा पहले केस में कितना है 45 माइनस अलफा और 45 माइनस थीटा या अलफा जो भी लेना हो ले लो और अगला है 45 प्लस अलफा मतलब 45 डिगरी से कम अलफा और 45 डिगरी से ज्यादा अलफा तो अगर आप यहा और दूसरा r2 equal to u square sine 2 theta तो 2 theta की जाएक है 45 ते alpha degree जादा अपन g solve करते रिखे r1 equal to u square sine 45 गोने 90 minus 2 alpha divided by g and r2 equal to u square sine 90 plus 2 alpha divided by g यह कितना हो गया u square sine 90 minus theta हो गया cos theta cos 2 alpha by g and r2 sine 90 plus theta again cos 2 alpha u square sine cos 2 alpha 1 g मतलब r1 equal to r2 कोई परिवर्था नहीं आ रहा मतलब परास सेम रहेंगे तो अब directly याद कर सकते हैं इसका एक logic बना सकते हैं कि r45 minus theta is equal to r45 plus theta directly logic बना लें कि 45 minus theta equal to r45 plus theta okay r45 minus theta और r45 plus theta तो अब यहाँ से एक चीज और है अगर आप 45 minus theta और 45 plus theta को add कर दें एक और चीज यहाँ पर मैं एड़ करना चाहूँगा अगर आप 45 minus theta और 45 plus theta को add कर दें तो theta से theta का answer हो जाएगा कितना आएगा 90 मतलब यह दोनों angle एक दूसरे के कैसे है complementary pair मतलब r अगर आप complementary pair पे अगर आप complementary pair पे project को फेक रहे हो तो दोनों की horizontal range के आएगी equal आएगी चली अगला सवाल है सामान्य केटनरी का कारतिय समिकारा प्लीज आप माइक आफ कर लीजे हवा बहुत साउंड आ रहा है हाँ जी सर सूरत सर क्लियर एकदम सब कुछ सही जा रहा है जी हाँ हाँ सर एकदम अच्छा है सर चली सर अगला सवाल है सामान्य केटनरी का कारतिय समिकारा देकि जी अब कुछ जगहे पर statics और dynamics में PhD करनी के आप सकता नहीं है उनको as it is याद रखना है वो मैं formula आपको बताते जाओंगा जैसे खोखले गोले का आपको एक बार सवाल आया पिछले बार कि खोखले गोले का गुरुत्य केंदर जिसकी तरिज्या A है उसका गुरुत्य केंदर उसके केंदर से कित्य उपर होता है तो खोखला गोला है तरिज्या A है तो यह तरिज्या A होगी अब याद रखिए का खोखले गोले का गुरुत्य केंदर होता है उसके केंदर से A by 2 दूरी पे होता है गुरुत्य केंदर यह है जहां पर gravity कारे करती है तो ये गुरुक्तर के इंदर इससे कुछ चीजें हैं जो आप रट लीजिए उनमें ही भलाई है तो जैसे यहां पर समाने catenary का कारती समीपन अब catenary क्या होती है यह मैं आपको लटा देखा हूँ आपने देखा होगा कि कई जगे डिजाइन के लिए सजावट के लिए ऐसे दो चड़ों होती है और दो चड़ों के बीच में लोग जो होते हैं चैन लटका देते हैं इस तरीके से चैन की कड़ी लटका देते हैं तो इस तरीके से यह जो चैन की कड़ी होती है ये परवलिया कार पाथ बना देती है तो इस परवलिया पाथ पाथ का जो समीकन होता है उसको हम बोलते हैं सामानिक केटनरी तो हाइपरवोलिक ये ने अती परवलिक फंक्शन के रूप में इसका कारती समीकन दिया जता है और इसका कार्थी समयकन आप लिख लें copy में c cos h x y c समाने catenary का समयकन होता है c cos h x y c लिखिया हो इसको यस तो इसका समान केटनली का समिकन है c c h x y c ठीक है इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है ठीक है? ओके आंगे बढ़ते हैं लिखिये परवले के equation of trajectory परवले नहीं प्रच्छेप के पत का समीकन तो प्रच्छेप के पत का समीकन क्या होता है यह आपने कोई U एक से प्रच्छेप फेक दिया है किसी समय पर इसके नर्दे सांग क्या है X,Y मतलब यह दूरी X है और यह उचाई Y है तो इसके प्रच्छेप का समीकन होता है Y बराबर X 10 Theta माइनस GX square अपन U square Cos square Theta यह होता है X 10 Theta माइनस GX square अपन U square Cos square Theta ठीक है इसको नोट कर लिजे इससे बहुत सारे questions अच्छे अच्छे बनते है X 10 Theta माइनस GX square upon U square Cos square Theta अगला सवाल देखते हैं तो जो हमारा प्रच्छेप के पत्का है वो इसी तरीके से होगा ये दिया गया है एक प्रच्छेप की गति निम्न समीकन से व्यक्त की गई है प्रच्छेप का पारस नहीं बताना परास बताना है पर आस मतलब horizontal range, इसकी range क्या होगी, मतलब आपको r बताना है, नित्रों r, capital r बताना है, ठीक है, तो इसका capital r कैसे बताएंगे, आईए देखते हैं, question note कलीजी, परचेप की समीकन दी गई है, y बराबर ax minus bx square, और इसका आपको r बताना है, तो एक तो तरीका है, कि आप directly याद कर सकते हैं, इसका result, वटेरी develop करा दूँ तो और अच्छी बात है, इसका result, याद कितना करके जाएंगे, है न, develop करा देते हैं, देखें कैसे करते हैं, यह मैंन करते हैं, कि प्रचेप की जो trajectory का समीकन होता है, जो path का समीकन होता है, y बराबर x 10 theta minus 1 upon 2, g bracket में, u square cos square theta into x square, मतलब वही जो मैंने लिखा आपके सामने भी copy में, ऊपर लिखवाया बने, y equal to x 10 theta minus 1 by 2, gx square upon u square cos square theta, ओके, अब देखें, यह समीकन है, आपको क्या बनाना है यहा पर r बनाना है, तो r बनने के chances कहां दिखर हैं? यहाँ पे दिखर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर u है, तो यहाँ पर r बनाईए, तो r बनाने के लिए रिखें क्या करना पड़ेगा, हमें r होता है u square sin 2 theta by g, तो r बनाने के लिए मेरे पास यहाँ पर मैं क्या करूँगा, देखे, मैं यहाँ पर cos theta तो है, मेरे पास मैं sin theta का multiply करता हूँ, इसको बहुत अच्छे से हमको समयना पड़ेगा, यहाँ पर मैंने solve किया है, एक साइन theta का उपर गुणा किया, एक साइन theta का नीचे गुणा किया, और x square को as it is छोड़ दिया, अब देखे, u square और मैं 2 sin theta और cos theta को साथ में ले लूँ, तो मेरे पास बन जाएगा g upon u square sin 2 theta, तो u square sin 2 theta upon g जो होता है, वो क्या बनता है, r बनता है, मतलब upon में r आ जाएगा, और sin और cos की जोड़ी मिलके क्या बन जाएगी, 10 theta upon r, तो finally formula जो आपका बनेगा, y is equal to x 10 theta minus x square 10 theta by r, आप 10 theta common ले लें, तो क्या हो जाएगा, y is equal to 10 theta x minus x square upon r, बताएगे, यह clear हुआ कि नहीं हुआ, यह formula आपने बना लिया है, 36 परास के पदों में, आपकी आवाज नहीं आ रही है, आपका जो mic है, वो short हो रहा है, इसलिए जिसने भी बूला है, उनको आवाज नहीं आ रही है, आप message type कर दो, type कर दो message, करकर आ कि आपकी मावाज आ रही है, आपकी clear आवज नहीं आ रही है, so y equal to 10 theta x minus x square upon r, यह हमारा बन गया प्रच्छेप का समीकर, आँगे चलते हैं, तो हमारे पास प्रच्छेप का समीकर बना है, अब हमारे पास जो प्रच्छेप का समीकर दिया क्या है, y equal to ax minus b upon x square, तो x अकेला होना चाहिए, तो a common ले लिए हमाने, x minus b upon ax square, ओके, b upon a को नीचे पलट के मैं क्या लेक सकता हूँ, a upon b, तो यह किसका काम करेगा, यह काम करेगा, r का, तो इस तरीके से r का मान क्या हो गया, a upon b, और अगर आप बात करें, short trick की, तो अगर आपके पास प्रच्छेप का पत है, a x minus b x square, और आप से r बूला जाए, तो सीरे याद कर लो, ऐसी situation में, r होगा, a upon b, कुछ भी नहीं करना है, सीरे याद करके चले जाए, आप याद भी कर सकते हैं, इसको, ठीक है मित्रों, समझ में आया की नहीं है, बताइए, प्लीज एक बार, अगला सवाल लेखते हैं, लास सवाल आज की क्लास का, दो समान, पूर्ण परत्यास्त, सीरे टकराते हैं, टूर टकरनाए, बात करते हैं, परत्यास्त, मतलब परफेक्टली इलास्टिक, परफेक्टली इलास्टिक मतलब गतिज उर्जा, बिलकुल भी नष्ट नहीं होगी, आईए देखते हैं, गतिज उर्जा का फर्मुला आप सब लोग जानते हैं, हाफ M V स्क्वेर होता है, तो होता क्या बेटा, यहाँ पे एक पिंड है एक, जिसका वेग है U, और दूसरा पिंड है V, जिसका वेग है V, जाहिर सी बात है, टकराना है, मतलब U जादा होगा, और आपको पता है, गतिज उर्जा संदक्षित रहती ही, तो टोटल गतिज उर्जा यह दी लिखी जाए, तो क्या होगी, हाफ M U स्क्रार प्लस हाफ M V स्क्रार, अब गति जूर्जा संदक्षित है, तो गति जूर्जा को बराबर रखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जब यह टकराएंगे, और पूर्ण प्रत्यास्थ, पूर्ण प्रत्यास्थ टकर है, तो पूर्ण प्रत्यास्थ टकर में E का मान कितना होता है जी ए का मान होता है एक ठीक है ना तो पूर्ण प्रत्यास्त टक्कर है यहां पे तो पूर्ण प्रत्यास्त टक्कर के लिए ए मतलब प्रत्यावस्थान गुणांक तो क्या हो जाएगा वेलोसिटी याने इनके वेग इंटरचेंज हो जाएगे तो अब जो पहला वाला पार्टिकल है इसका वेग हो जाएगा भी और दूसरे वाले पार्टिकल का वेग हो जाएगा यू तो आंसर क्या है वेग अदला बदली हो जाएगी आपस में वेग परिवर्तित हो जाते हैं चलिए तो इतने questions कर लिए हैं, हमने 12 questions कर लिए, आज के लिए इतना ही, अब कल मिलेंगे, धन्यवाद दोस्तों. Thank you, sir. Thank you.